चुनाव आयोग जूट बोल रहा है, क्लियर कट जूट बोल रहा है, सब को पता है कि EVM में दांदली कोई छोटे से छोटा बच्चा भी कर सकता है इलेक्शन कमिशन के पास अपने इंजीनियर 543 नहीं है, तो प्राइविट लोगों को एंगेज करके ये काम कराया जाता है EVM धोका है, धोका है, धोका है, इसके बारे में बात करना ही फिजूल है, बेकार है, चुनाव आयोग जूट बोल रहा है, उसका भी सबूत है सबसे बड़ा, जो परसो कांड हुआ था हम लोगों के साथ, पूरे देश में लाइव भी किया, कि वहां सीनियर IPS ओफिसर और प 20,000 वोट इदर उदर हो जाएं, कोई बात ही नहीं, क्या इनको समझ है, इलेक्शन कमिशन बनने की, तो इतनी बड़ी बेहिमानी जंता के सामने परोसने की, कि वह सो प्रतिशत जूट बोल रहे हैं, एक मिनट पर पकड़े जाएंगे, चैलेंज मोदी जी को भी, और ये ज चुका है, कल आपने वो तस्वीरे देखी होंगी, जब सुप्रीम कोट के वकीलों को ये कहे कर, दिल्ली पुलिस अपने साथ ले गई, कि वो उन्हें सुप्रीम कोट लेकर जा रहे हैं, लेकिन उसके बाद उन्होंने बेशर्मी और छूट का मुदाहिरा करते हुए, उन् सुप्रीम कोट के वकीलों का है, आप सोचिए कि आम जन्ता का क्या हल होता होगा इस पुलिस और प्रिशासन के आगे। प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी इस प्रित्वी पर सबसे बड़े सच्चे इमांदार वेक्ति जो पैदा हुए हैं, उसके ना पहले ना बाद में कोई इमांदार इनसे बड़ा वेक्ति पैदा हो यह नहीं सकता, ये बात तो सबको पता ही है, इसमें कोई शक और शु और और अडिनेंज लाकर ये काम किया कि अपना नॉमिनी बना लिया इलेक्शन कमिशन में तीसरा, तो अब एक बात तो तैय हो गई कि जो हमारे सबसे ज़्यादा इतिहास में ना भूतो भवश्यती सबसे ज़्यादा इमांदार और सच्चे वेक्ति प्रधान मंत्रियें और इलेक्शन कमिशन वह अपॉइंट करते हैं एक बात तो यह तैय होगी अब दूसरी बात यह है कि जो परसो कांड हुआ था हम लोगों के साथ आप सब इमांदार पत्रकारों ने देखा भी और पूरे देश में लाइव भी किया कि वहां सीनियर आईपेस ओफिसर और प क्या कोई सीनियर शिविल सर्वेंट या पुलीस अधिकारी अगर वो स्वैम अपरादी ना हो ऐसा जूट बोलेगा नहीं बोलेगा अब यह पुलीस अधिकारी तो पोस्ट ही हमिच्छा साब करते हैं मोधी जी करते हैं दिल्ली पुलिस के जब वो आप सब लोगों के सामन इतना बड़ा जूट बोल सकते हैं, तो जो मोदी जी द्वारा अपॉइंटेट, इलेक्शन कमिशन के मेंबर होंगे, वो क्या-क्या कर सकते हैं और क्या-क्या नहीं कर सकते, कितना जूट बोल सकते हैं और कितना सच बोल सकते हैं, यह आप लोगों के सामने crystal clear हो जाना कोई छोटे से छोटा बच्चा भी कर सकता है, और अगर कोई इमानदार अफसर जो चौकिदार election commission बोलता है जो अपने frequently asked questions में, कि हमने हर जगा इमानदार चौकिदार लगा रखें, अगर कोई 100% इमानदार भी चौकिदार लगा दे हजारों की संक्या में, हजारों नी ला मैं अभी लोग सभा के election के लिए बता रहा हूं है, जब VVPAT बनेगा, तो जब nomination पूरे हो जाते हैं, जब candidates के नाम पता लग जाते हैं, जब ही तो वो उसमें induce करेंगे ना कौन-कौन candidate हैं, और ये कम से कम पूरे देश में 543 जगा होता है, उसमें कितने प्रकार के लोग ज धोका है, धोका है, इसके बारे में बात करना ही फिजूल है, बेकार है, मैं अपनी बात इस संदर्ब में ये कह के खतम करता हूं कि दो, चीफ इलेक्शन कमिशन और ये जो अधिकारी पूरे गाउं गाउं और देश जेश जाके डिमोंस्ट्रेट कर रहे हैं, ये इस देश की जनता की आवाज है, इतनी मजबूत आवाज है कि मजबूर होके पहली बार हिस्ट्री में चुनाव आयोग जो जो पुलिटिकल पार्टी के हाथ में देने को तयार नहीं था ये मशीने, चूने की बात नहीं, अब तो सड़कों पे ले जाके दिखा रहे हैं, तो ये इस देखें वो, तो उनका क्या लाइन नजर आती है इन दोनों इलेक्शन कमिशन्स की, कि जो ये सेंपल सर्वे हो रहा है, जो सेंपल 2% ये वीवी पैट में से उठाते हैं, उसको ये मापदंड बानके इमानदारी से चुनाव हो रहा है, ये कहना चाते हैं, ये दोनों के दो चावलों जैसे हैं, एक चावल देख लिया और सब देख लिये, एक एक एक्जामपल ये दे रहे हैं, और दूसरा एक्जामपल ये दे रहे हैं, रावत साब, कि margin of error इसमें 2% का है सरफ, तो इसलिए तो बिलकुल 100% सुरक्षित है, अब ये margin of error अगर 2% का है, तो ये कितना सुरक्षित है, मैं आपके सामने पेश करता हूँ, अगर किसी constituency में 10,00,000 वोट पड़े, तो 2% कितने हुए, 20,000 वोट, 20,000 वोट, margin of error, जो मोदी जी के सबसे बड़े सिपसला रहे हैं, इसको defend करने के लिए वो बता रहे हैं, कि 20,000 का अगर 10,000 वोट पड़े, 10,000 वोट प सकता है, दुनिया में, मैं जैसे मशीनों के बारे में बता रहा हूँ, कोई भी चिप या मशीन ऐसी नहीं बनी, जो खराब ना होती हो, जो temper ना की जा सकती हो, दुनिया में नहीं बनी कोई, उसी तरीके से दुनिया में कोई भी sampling का ऐसा method नहीं बना, जिसमें margin of error ना हो, इ एक वोट से चुनाव नहीं जीता जा सकता, जिन election commissions को वो हमारे election commission कितने लंबे लंबे टाइम तक रहे हैं, यह नहीं पता, क्या वो election commissioner बनने के लायक थे, कि एक वोट से भी चुनाव हरा और जीता जाता है, वो बता रहे हैं कि 10,000 सरकार गिरी थी, एक बार, मैं वो तो चल में से 20,000 वोट इदर उदर हो जाएं, कोई बात ही नहीं है, क्या इनको समझ है election commission बनने की, और अगर समझ है, तो इतनी बड़ी बेहिमानी जंता के सामने परोसने की, इनको क्या कोशिश करनी चाहिए, तो जंता इनके वेकावे में बिल्कुल ना आए, मैं आप लोगों से ये कहना चाहता हूँ कि बिल्कुल किसी discussion में नहीं पढ़ना है, देश की चंता ने decide कर लिया है, paper ballot से चुना होंगे, और अगर किसी को कोई शुबा है, कोई शक है, तो रास्ता हमारी EVM हटाओ, संयुक्त मोर्चा, हम आप सब के सामने debate करने के लिए तयार हैं, ये दोनों election इसका काम आपको लग रहा होगा में कर रहा हूं, लेकिन इसमें कोई रिस्त नहीं है, क्योंकि वो सो प्रतिशत जूट बोल रहे हैं, एक मिनिट में पकड़े जाएंगे, हम उनके मूँ से एक एहलवा लेंगे, दोनों चुनावाई होगा आजाएं, retired, कि हाँ इसमें धान पॉइंट्स का हम, चैलेंज मोदी जी को भी, और ये जो दो सिपसालार इन्होंने जर्नल्स उतारे हैं, उनको भी दे रहे हैं, मोदी जी तो नहीं आ सकते, खेर, बिजी होते हैं वो बहुत सारे कामों में, लेकिन ये दोनों चुनावाई हो, जो जन्ता को जूट बोल रह पॉइनद्स हैं, मानु जी उसके साथ बहुत मजबूती के साथ जुड़े रहे हैं, दूसरा जो Hotelुकर से सेही सेहीं जो डूसरे ट्रपर टाइषेशन से जो बहुत जल्दी कि हम उनको भी प्रेंटेंटेशन दें इस बारे में क LGBलेंट के आवर जैंधर आबी भी यहां भी पैट के जहांसे से दूर करना है और दूसरा एक हम लोग एक बैनर इश्यू कर रहे हैं जो हम चाहेंगे कि यह सभी लोग आपको डीसी कपल साहब ने सब को यह आपके वाटसेप पर भी भेज दिया यह अपने घरों में अपनी दुकानों में अपने काडियो पर अपने करें बॉऄ बहुति दिय्सक्तनी के कि वाटसेप ग्वाटसेप मेसेश में अपना इसको डिस्प्ले लगाएं मैं ने अ हर जगा जिस भी सोशल मीडिया पर इसको डिस्प्ले लगाएं यह बिya हम गुजारिश कर रहे हैं क्या लिखा इस पे पढ़के बताईए एवियम अटाओ देश बचाओ और उसके बाद पिक्चर्स है उसके नीचे एवियम हटाओ सयुक्त मोर्चा सबने देख लिया सबको क्लियर हो गया और दो जो फोटो है इसमें बाकदा एक में एवियम जिसको कट किया गया है कि इससे चुनाव नहीं और बैलेट पेपर उसमें बैलेट डालते हुए बैलेट बॉक्स में वो दिखाया गया है कि इसी को आगे इस्तेमाल करना है बैलेट पेपर से चुनाव होना यह दिखाया गया है जितना ज्यादा से ज्यादा आप लोग यह लगाओगे उतना ज्यादा से ज्यादा पूरी भरोसा नहीं करते हैं, यह हमसे पूछ रहे हैं वह जो ईवीएम से जीतना चाहते हैं, हम पर इतना इतना भरोसा कम है ने क्या, बीज़ेपी करताओं पर यह उनकी पीडा भी मैं आपको बता रहा हूं, तो यह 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 बात मुझे आपसे करनी थी, बहुत-बहुत धन्यवाद तो दोस्तों वकीलों के तेवर बिगरते ही जा रहे हैं और प्रिशासन भी किसी तरह की कोई कमी नहीं दिखा रहा है और जिस तरीके से प्रिशासन की और वकीलों की नोजोग चल रही है आने वाला समय में क्या होता है ये तो आने वाला समय ही हमें बताएगा दोस्तों आज क वीडियो अपनी यही खत्म करते हैं जल्दी किसी एक नए मुद्दे पर नए वीडियो मापके सामने फिर से हाद ही रोंगे तब तक के लिए इजादत दीजिए जैहिन अल्हाफिस